नमस्कार दोस्तों मैं राय साथ स्वागत करती हूँ आपका दो आटरिंग में आज मैं आपको बताऊंगी इंडोर और आउट्डोर गेम्स के बारे में लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चानल सस्क्राइब नहीं किया है तो प्ली सस्क्राइब तो आट चानल और हिट थे बेल आइकन फो रेगुलर नोटिफिकेशन चलिए पहले हम आपको इंडोर गेम्स की ओले चलते हैं शत्रंच, लुडो, कैरम, कार्ड गेम्स, बोर्ड गेम्स, म्यूजिकल चैर, मार्बल्स, पिलो गेम्स, टेबल टेनिस, ये खेल मौसम से प्रभावित नहीं होते हैं, जादा स्थान भी नहीं घेरते हैं, चोट लगने का डर भी नहीं रहता है, और तो और इनको आउटओर गेम्स की तरहां करियर के रूप में भी चुना जा सकता है, अंतर राश्क्रेस तर पर भी अब इंडोर गेम्स की प्रत कर्वी, वॉलीबॉल, होकी, बेसबॉल, हाइटन सीक, खोखो, कबड़ी आदी, आउटओर गेम्स में खुले जगे की जरुरत होती है, और तो और जादा प्लेयर्स की भी, हेल्फ को देखा जाए, तो आउटओर गेम्स जादा बेनिफीशल है, एक्सरसाइज भी हो जाती है, सब भी अंगती शील हो जाते है, मास पेशिया मजबूत बनती है, बच्चों की हाइट भी बढ़ती है, दिमाग का विकास भी बहुत तेजी से होता है, परन्तु मौसम का प्रभाव इंखेलों कर बहुत बुरा प्रभाव डालता है, बारिश, तेज धूप, तुफान, आधी के कारण इन खेलों में काफी रुकावटी भी आती है, कई बार तो वर्ल कप भी रुख जाता है बारिश के कारण, आउटओर गेम्स इतने लोग प्रिये हैं कि कोई भी अच्छा खिलाडी बहुत जल्दी प्रसिद्धी पा लेता है, वर्ल कप, उलम्पिक्स, कोमन जिसी प्रित्योगिताओं से अच्छा धन अर्जित तो करता ही है, प्रसिद्धी भी प्राप्त करता है, अवर्ड सो आउटओर और इंडोर दोनों गेम्स के लिए ही दिये जाते हैं, जब कोई खिलाडी आउटओर गेम्स के लिए बाहर जाता है, तो उसके देश में कई दोस्त बन जाते हैं, और वेवार भी कुशल बन जाता है, जिससे उन्हें समाजिक मूलियों का भी पता चलता है, आउटओर गेम्स को लोग टिकेट लेकर देखने जाते हैं, जिसके की प्रायोजको को भी काफी अच्छा धन मिल जाता है, इस गेम में बहुत ही महन चाहिए, और यह भी सच है कि महेंती व्यक्ति कम बिमार पड़ता है, लेकिन टेबल टैनिस, चेस, रसी कूदना, कैरम, आधी गेम में भी स्वस्ते के लिए बहुत अच्छे होते हैं, जैसे कि कैरम में पूरा कॉंसेंट्रेशन करना पड़ता है, कैरम की रानी कव लेनी है यह भी रनीती का एक अध्याए है, जिंदगी में बड़ा निर्ने लेने के लिए सही समय का इंतजार करना पड़ता है, जैसे ही समय आता है, बिना गवाई निर्ने ले लेना चाहिए चेस से भी फोकस बढ़ता है, अगर छोटी उमर में ही यह गेम खेला जाए, तो दिमाग की ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है, रसी कूदना तो सबसे अच्छा इंडोर गेम है, दस मिनट तक रसी कूदना आठ मिनट तक दोड़ने के बराबर होता है, हडिया तो मस्बू हो जाता है, पैरो की मास पेशिया भी मजबूत हो जाती है, परंतु आज कल की यूवपीडी और बच्पन दोनों को ही व्यस्त हैं वीडियो गेम, मोबाइल और टीवी में, जो की दिमाग और सिहत दोनों के लिए ही हानिकारत है, आज की इस वीडियो में बस इतना ही, अग अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें, आगे आने वाली देश-विदेश की खबरों के लिए हमारे साथ जोड़े रहिए और देखना ना भूलें, धन्यवाद